Hello friends, me Neha from Lord Buddha Institute. Friends, जो लोग कॉम्पिटिटिव Exams की तैयारी कर रहे हैं, I hope उनके लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होगी। सो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा क्लास। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे विश्व के सबसे कम उम्र के लेखक के रूप में मान्यता दी गई है? हमारा ऑप्शन है अरुण मित्तल, अभिजीता गुप्ता, जयेश भाटिया, इनमें से कोई नहीं। तो जो हमारा राइट आंसर है वो क्या है? Option B is right answer. Abhijita Gupta को ये मान्यता दी गई है। ये है अभिजीता गुप्ता। अभिजीता गुप्ता मात्र सात साल की हैं और अभी इनको इंटरनेशनल बुक ऑफ रिकॉर्ड्स के द्वारा सबसे कम उम्र के लेखक के रूप में मान्यता दी गई है। इनकी एक बुक है, उसका नाम है हैप्पीनेस ऑल वर्ल्ड। इस बुक का नाम आप याद रखिएगा। आज का जो हमारा सेकंड क्वेश्चन है वो क्या है? हाल ही में दूसरी विश्व स्वास्थ्य एक्सपो कहाँ आयोजित किया गया है? हमारा ऑप्शन है रूस, चीन, जापान या फिर भारत। तो जो हमारा राइट आंसर है क्या है? Option B is right answer. कहाँ पे स्टार्ट हुआ है ये? चीन में आयोजित किया गया है। तो option B is right answer. ये वुहान शहर में 11 नवंबर से लेकर 14 नवंबर तक आयोजित किया जाएगा। कितने तक? 11 नवंबर से लेकर 14 नवंबर तक आयोजित किया गया है। आज का जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, हाल ही में किस मंत्रालय ने नई प्रोत्साहन योजना की घोषणा की है? हमारा ऑप्शन है कृषि मंत्रालय, खेल मंत्रालय, वस्त्र मंत्रालय या फिर स्वास्थ्य मंत्रालय। तो जो हमारा राइट आंसर है वो क्या है? Option B is right answer, खेल मंत्रालय ने। जो एकेडमी है जिसमें खिलाड़ियों को ट्रेनिंग दी जाती है, उसमें ऐसी 500 एकेडमी को मौद्रिक सहायता देने के लिए खेल मंत्रालय ने नई प्रोत्साहन योजना की शुरुआत की है। क्या की है? नई प्रोत्साहन योजना की शुरुआत की है। जो हमारे खेल मंत्री हैं उनका क्या नाम है? किरण रिजिजू। आज का जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है? हाल ही में किस राज्य ने विश्व निमोनिया दिवस के अवसर पर सांस अभियान शुरू किया है? हाल ही में किस राज्य ने विश्व निमोनिया दिवस पर सांस अभियान शुरू किया है? हमारा ऑप्शन है Orissa, Punjab, Maharashtra, Rajasthan. Social awareness and action to neutralise pneumonia successfully. तो सांस अभियान शुरू किया है उड़ीसा ने। तो उड़ीसा का कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। वहाँ के चीफ मिनिस्टर का क्या नाम है? नवीन पटनायक। वहाँ के जो गवर्नर हैं उनका क्या नाम है? गणेशी लाल। उड़ीसा दिवस एक अप्रैल को मनाया जाता है। याद रखिएगा आप, उड़ीसा दिवस एक अप्रैल को मनाया जाता है। इसको उत्कल दिवस भी कहते हैं। आज का जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक के पूर्व अध्यक्ष पीजी पीजी काकोडकर का निधन हुआ है? हमारा ऑप्शन है पीएनबी, एसबीआई, पीओबी या फिर यूनियन बैंक। तो जो हमारा राइट आंसर है वो क्या है? Option B is right answer. SBI bank के थे जिनका अभी हाल ही में निधन हुआ है। तो ये क्या थे? ये एसबीआई बैंक के अध्यक्ष थे। तो एसबीआई की स्थापना कब हुई है? 1955 में। कब हुई है? 1955 में। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। एसबीआई के जो चेयरमैन है उनका क्या नाम है? उनका नाम है दिनेश कुमार खार। आज का जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, हाल ही में आरबीआई ने किस बैंक पर एक करोड़ रुपए की पेनाल्टी लगाई है? हमारा ऑप्शन है PNB bank, Allahabad bank, Axis bank या फिर एसबीआई बैंक। तो जो हमारा राइट आंसर है वो क्या है? Option A is right answer. क्या होगा? PNB bank. तो अभी आरबीआई ने पीएनबी पर एक करोड़ रुपए की पेनल्टी लगाई है। कितने की? एक करोड़ रुपए की। तो पीएनबी पर ये पेनल्टी क्यों लगाई गई है? ये इसलिए लगाई गई है क्योंकि आरबीआई की जो गाइडलाइन है उसको पीएनबी ने अच्छे से फॉलो नहीं किया, इसलिए ये एक करोड़ रुपए की पेनल्टी लगी है। अब ये पी ये जो पेनल्टी है वो पीएनबी पे लगी है। तो पीएनबी का फुल फॉर्म क्या है? पंजाब नेशनल बैंक। इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 1894 में। कब हुई थी? 1894 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली। इसके जो एमडी एंड सीईओ हैं उनका क्या नाम है? एस एस मल्लिकार्जुन। क्या है? S S Mallikarjun Rao. आज का जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है? हाल ही में ईडी के निर्देशक एस के मिश्रा का कार्यालय कितने साल के लिए बढ़ाया गया है? हाल ही में हाल ही में ईडी के निर्देशक एस के मिश्रा का कार्य कितने साल के लिए बढ़ाया गया है? हमारा ऑप्शन है एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर चार साल। तो जो हमारा राइट आंसर है वो क्या है? Option A is right answer. कितने साल के लिए बढ़ाया गया है? एक साल के लिए बढ़ाया गया है। ये है ईडी के निर्देशक एस के मिश्रा और इन्हीं का कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है। आज का जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने 15 नवंबर को अपना स्थापना दिवस मनाया है? हमारा ऑप्शन है महाराष्ट्र, उत्तराखंड, झारखंड या फिर हिमाचल। तो जो हमारा राइट आंसर है वो क्या है? Option C is right answer. किसने मनाया है? झारखंड ने अपना स्थापना दिवस मनाया है। पंद्रह नवंबर को भगवान बिरसा मुंडा का जन्मदिन होता है। क्या होता है? भगवान बिरसा मुंडा का जन्मदिन होता है और इन्हीं के जन्मदिन पर झारखंड दिवस मनाया जाता है।
झारखंड की बात है तो झारखंड का कैपिटल क्या है? रांची। वहाँ के चीफ मिनिस्टर का क्या नाम है? हेमंत सोरेन। वहाँ की जो गवर्नर है उनका क्या नाम है? द्रौपदी मुर्मू। झारखंड में अभी कोरोना सहायता ऐप लॉन्च हुआ है। झारखंड में नीलांबर पीताम्बर जल समृद्धि योजना चल रही है अभी। आज का जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस जगह विश्व की पहले बच्चों के लिए लाइब्रेरी लॉन्च की गई है? हमारा ऑप्शन है कोलकाता, नई दिल्ली, मुंबई, उत्तर प्रदेश। तो जो हमारा राइट आंसर है वो क्या है? Option A is right answer. कहाँ लॉन्च की गई है? कोलकाता में। इस लाइब्रेरी में एक हज़ार से ज़्यादा बुक हैं और ये विश्व की पहली बच्चों के लिए लाइब्रेरी लॉन्च की गई है। आज का जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईआरसीटीसी के द्वारा भारत दर्शन यात्रा का शुभ आरंभ कब किया जाएगा? हमारा ऑप्शन है एक जनवरी, इक्कीस मार्च, बारह दिसंबर या फिर तीस नवंबर। तो जो हमारा राइट आंसर है वो क्या है? बारह दिसंबर। कब से ये लॉन्च होगा? बारह दिसंबर से। इसका शुभारंभ बारह दिसंबर से किया जाएगा। इसकी शुरुआत आईआरसीटीसी के द्वारा की जा रही है। किसके द्वारा? आईआरसीटीसी के द्वारा की जा रही है। और ये जो यात्रा है ये हैदराबाद और सिकंदराबाद से बारह से अट्ठारह दिसंबर तक चलेगी। इस यात्रा का विषय क्या है? So India to Indian. IRCTC का फुल फॉर्म क्या है? Indian Railway Catering and Tourism Corporation. इसकी स्थापना कब हुई थी? सत्ताईस सितंबर उन्नीस सौ निन्यानवे में। कब हुई थी? सत्ताईस सितंबर उन्नीस सौ निन्यानवे में। इसके जो चेयरमैन है उनका क्या नाम है? महेंद्र प्रताप। आज का जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस प्रसिद्ध नेता का निधन हो गया है? हमारा ऑप्शन है सौमित्र चटर्जी, सत्यजीत रे, ऋषि कपूर, शक्ति कपूर। तो जो हमारा राइट आंसर है वो क्या है? सौमित्रा चटर्जी। इन्हें कई अवार्ड्स मिल चुके हैं। इन्हें 2004 में पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है और 2006 में नेशनल फ़िल्म अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। 2012 में दादा साहब जो फ़िल्म जगत का सबसे बड़ा अवार्ड माना जाता है उससे भी इनको सम्मानित किया जा चुका है, जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। ये हैं सौमित्रा चटर्जी, जिनका हाल ही में अभी निधन हो गया है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट डे।